तो हेलो दोस्तों, आज का आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक नया ट्रिक बताने वाला हूँ। तो चलिए, अभी तक आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले आपको क्या करना है कि अगर इस तरह से हो कि जिसमें क्या हो, ए ratio बी अगर आपको दिया फाइव ratio सिक्स दिया हो और बी ratio सिक्स आपको दिया हो, फोर ratio सेवन दिया हो, ठीक है, और इसमें बी क्या होना चाहिए, कॉमन, मतलब बी वाला पार्ट इसमें भी हो, बी वाला पार्ट इसमें भी हो, ठीक है। उस केस में क्या करेंगे, अगर आपसे पूछा जाता है कि A ratio B ratio C बताइए तो क्या होगा, तो ध्यान ए, ए के लिए बी अगर कॉमन हो तो फॉर ए, ए के लिए आपको क्या करना है, ए इंटू बी टू, मतलब ए आपका कहाँ है, ये है, और बी टू कहाँ है, बी देखिए यहाँ पे ये बी टू है, तो आपको इन दोनों को क्या कर देना होगा, मल्टीप्लाई। तो आप जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है। फिर बी के लिए क्या आएगा आपका, ध्यान दीजिएगा, बी के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, B one into B two, मतलब B one into B two, तो क्या करेंगे इसमें B one into B two में सिक्स इंटू फोर कर देंगे तो आ जाएगा आपका twenty four, B one into B two कर देंगे, ठीक है। अब करते हैं क्या, सी, सी को कैसे निकालेंगे, तो देखिए क्या लिखा है, B one into C, for C के लिए यहाँ पे हो जाएगा बी वन इंटू सी, ठीक है। तो बी वन कौन सा था, ये बी वन था, और सी कौन सा है, ये सेवन है, तो क्या कर देंगे सिक्स इंटू सेवन, ये हो जाएगा कितना, फोर्टी टू, ठीक है। अब आपको A ratio B ratio C निकालना था, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, twenty ratio twenty four ratio forty two. अगर इन दोनों में तीनों में कोई कॉमन चीज़ है तो काट सकते हैं, तो उसको काट दीजिएगा। देखिए टू से सब कट जाएंगे, तो टू से इसको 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 काट दीजिएगा, तो आपको क्या बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या बचेगा, टेन ratio ट्वेल्व ratio यहाँ कितना बचेगा, ट्वेंटी वन, और यही इसका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए इसी तरह से आप देखेंगे कि इन दोनों में कैसे करेंगे, तो ध्यान से देखिए, ए ratio बी ratio दिया है यहाँ पे सेवन ratio नाइन दिया है, एंड बी ratio सेवन कितना दिया है, फिफ्टीन ratio सेवन दिया है। तो आपसे इस बार बस पूछ रहा है कि ए ratio सेवन बताइए, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ए ratio सेवन निकालना, तो मतलब ए के लिए आपको निकालना, तो ए के लिए देखिए क्या करेंगे, फॉर ए के लिए ए इंटू बी टू, तो ए के लिए ए इंटू बी टू, तो फिफ्टीन सेवन जा कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड फाइव, ठीक है। और आपको फिर क्या निकालना है, सी निकालना है, तो सी के लिए क्या करेंगे, फॉर सी के लिए बी वन इंटू सी, तो बी वन किधर है, इधर, इधर नाइन है और सी क्या है, सेवन है, तो इधर क्या हो जाएगा, नाइन इंटू सेवन, ठीक है। अब उसके बाद आपको क्या निकालना है, ratio निकालना है।
अब देखना क्या ये कट सकते हैं, तो हाँ थ्री से अगर कट जा रहा है तो इसको काट दीजिए। तो थ्री से इसको काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये फाइव, ये हो जाएगा फाइव, ठीक है। इसको काटेंगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन। अब थ्री थ्री से कटेगा नहीं कटेगा, तो इसको रहने दीजिए, बस यही हो जाएगा इसका आंसर। तो fifty five ratio twenty one, ठीक है। तो अगर आपको ये दोनों समझ आ गए, अगर आपको ये दोनों समझ आ गए तो इसका आंसर बताइए कमेंट में।